नमस्ते बच्चों जेसीआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम चौथी कक्षा की एक बहुत ही लयात्मक कविता, बहुत ही रोचक कविता, जिसे हम याद भी कर सकते हैं बहुत अच्छी तरह से। तो चलिए बच्चों, इस कविता का हम पाठ करते हैं और इसे हम याद करने का प्रयास करेंगे। तो बच्चों, आप अपने हिंदी पाठ्य पुस्तक को खोल लें और इसके पृष्ठ संख्या साठ पे चलें। तो बच्चों, यहाँ पे आप देखिए आपके कविता की पहली तीन पंक्तियाँ। काले काले पानी वाले आसमान में बादल आए, बोलो कैसे आकर छाए। काले काले पानी वाले आसमान में बादल आए, बोलो कैसे आकर छाए। बच्चों, आगे बढ़ते जाइए। हवा पकड़ कर लाती सर सर छाए जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल। हवा पकड़ कर लाती सर सर छाए जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल। बच्चों, आगे बढ़ते जाइए। पेड़ों जैसे, भेड़ों जैसे, पेड़ों जैसे, भेड़ों जैसे, लगते जैसे चलते घोड़े, बन जाते हाथी के जोड़े। बच्चों, बहुत तरह की आकृतियों में बदल जाते हैं ना बादल। कभी वो भेड़ के समान, कभी घोड़े के समान, कभी हाथी के समान, कभी पेड़ जैसे, है ना? तो वही चीज़ है बच्चों, पेड़ों जैसे, भेड़ों जैसे, लगते जैसे चलते घोड़े, बन जाते हाथी के जोड़े। आगे बढ़ते जाना है और याद करते जाना है बच्चे हम लोगों को। नन्हे जलकण गए भाप बन, उसी भाप ने ठंडक पाई, बादल बरसे बरसा आई। बच्चों, यहाँ बताया गया है कि बादल कैसे बनते हैं। नन्हे जलकण यानी कि छोटे छोटे जलकण, नन्हे जलकण गए भाप बन, छोटे छोटे जलकण यानी कि पानी की जो बूंदें हैं वो भाप बन करके आसमान में वो चली जाती है और फिर वही भाप जो है ठंडक पाकर बादल बन जाते हैं और बादल बन के फिर धरती पे आते हैं। तो कितनी सुंदर पंक्तियां बच्चों। नन्हे जलकण गए भाप बन, उसी भाप ने ठंडक पाई, बादल बरसे बरसा आई। आगे बच्चों देखिए आसमान में कैसे बिजली कड़क रहे हैं। करते गड़गड़ आते बड़बड़, बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए। करते गड़गड़ आते बड़बड़, बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए।
तब तब क्या हुआ बच्चों, जब बारिश होने लगी तो तो फिर मोर नाचने लगे। मोर मगन मन छूम छनन छन, मोर मगन मन छूम छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए, खुश हो हो कर गाना गाए। मोर मगन मन छूम छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए, खुश हो हो कर गाना गाए। आगे बच्चों, बरसे बादल कल कल छल छल, बरसे बादल कल कल छल छल, तैर चली कागज की नैया, पूंछ उठाकर भागी गैया। तो कैसी लगी बच्चों कविता? तो चलिए इस कविता को हम लोग एक एक पंक्ति अलग अलग से पढ़ते हैं बच्चों, है ना? देखिए, काले काले पानी वाले, काले काले पानी वाले, आसमान में बादल आए, आसमान में बादल आए, बोलो कैसे आकर छाए। है ना बच्चों? तीन पंक्तियां अब एक साथ। काले काले पानी वाले, आसमान में बादल आए, बोलो कैसे आकर छाए। फिर अलग अलग बच्चों, अगली पंक्तियां एक एक पंक्ति करके। हवा पकड़ कर लाती सरसर, हवा पकड़ कर लाती सरसर, छाए जैसे काले कंबल, छाए जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल, है ना? हवा पकड़ कर लाती सरसर, छाए जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल। आगे बच्चों, पेड़ों जैसे भेड़ों जैसे, पेड़ों जैसे भेड़ों जैसे, लगते जैसे चलते घोड़े, लगते जैसे चलते घोड़े, बन जाते हाथी के जोड़े। देखिए बच्चों, हाथी की सी आकृति लग रही ना बादल की, बन जाते हाथी के जोड़े, है ना? पेड़ों जैसे भेड़ों जैसे, पेड़ों जैसे भेड़ों जैसे, लगते जैसे चलते घोड़े, बन जाते हाथी के जोड़े। बच्चों आगे बढ़ते हैं। हवा पकड़ कर लाती सर सर, छाए जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल, है ना? फिर आगे, नन्हे जलकण गए भाप बन। यहाँ पे आपको दिखाया गया बच्चों की कैसे नन्हे जलकण जो हैं वो भाप बन जाते हैं। नन्हे जलकण गए भाप बन, उसी भाप ने ठंडक पाई, उसी भाप ने ठंडक पाई, बादल बरसे बरसा आई। इसको एक साथ पढ़ते हैं। नन्हे जलकण गए भाप बन, उसी भाप ने ठंडक पाई, बादल बरसे बरसा आई। आगे बच्चों, करते गड़गड़ आते बड़ बड़। यहाँ तो बच्चों देखिए आसमान में बिजली चमक रहा है ना, एकदम डरावना सा। करते गड़गड़ आते बड़ बड़, बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए। देखिए बच्चों यहाँ कुछ पक्षी भी हैं, उनको राह कौन दिखा रहा है? वो बिजली की जो चमक है ना, वही। तो इसको एक साथ गाते हैं। करते गड़गड़ आते बड़ बड़, बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए। और आगे तो बच्चों कितना मजा आने वाला है। मोर मगन मन छूम छनन छन, मोर मगन मन छूम छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए, झूम झूम कर नाच दिखाए, खुश हो हो कर गाना गाए, खुश हो हो कर गाना गाए। एक साथ पढ़ते हैं बच्चों। मोर मगन मन झूम छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए, खुश हो हो कर गाना गाए। आगे बच्चों, बरसे बादल कल कल छल छल, बरसे बादल कल कल छल छल, तैर चली कागज की नैया, पूंछ उठाकर भागी गैया। तो कुल 21 पंक्तियों की कविता है बच्चों, इसे हमें याद करना है, सभी बच्चों को याद कर लेना है, है ना बच्चों। इसको एक बार फिर से देख लीजिए। बरसे बादल कल कल छल छल, बरसे बादल तैर चली कागज की नैया, पूंछ उठाकर भागी गैया। तो इस तरह से बच्चों आपकी ये कविता समाप्त हो गई। इसको आप जितनी बार दोहराएंगे उतना ही अच्छा है बच्चों। फिर से एक बार मैं दोहरा लेता हूँ, आप लोग इसको सुनिए। काले काले पानी वाले आसमान में बादल आए, बोलो कैसे आकर छाए, हवा पकड़ कर लाती सर सर छाए, जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल। पेड़ों जैसे भेड़ों जैसे लगते जैसे चलते घोड़े, बन जाते हाथी के जोड़े, नन्हे जलकण गए भाप बन, उसी भाप ने ठंडक पाई, बादल बरसे बरसा आई। करते गड़गड़ आते बड़बड़, बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए। मोर मगन मन झूम छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए, खुश हो हो कर गाना गाए। बरसे बादल कल कल छल छल, तैर चली कागज की नैया, पूंछ उठाकर भागी गैया। तो ठीक है बच्चों, इस कविता को दो तीन बार पढ़ के मैंने सुनाया, इसे गाने का प्रयास किया। आप लोग इसे अच्छी तरह से याद कर लीजिए, कंठस्थ कर लीजिए। और इसके ठीक बाद मैं एक बना रहा हूँ प्रश्नोत्तर वाले वीडियो, उसे भी आप देखिएगा। ठीक है बच्चों, जोहार बच्चों, जय हिंद बच्चों।